जैसे कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते कि यहाँ पर मैरे एक ओरिजिनल फोटो है और उसके बाज़ू में मैंने उसका बैगराउंड रीमो किया है आप फोटो के अंदर देख सकते कि कितनी शांदर तरीके से जो उसका बैगराउंड ता रीमो हो चुका है तो आश्ची इस वीडियो के अंदर हमें ही सिखेंगे जो भी आपके पास फोटो होगी उसका बैग्राउंड कैसे चेंज करेंगे नमस्का दोस्तों मेरा नामे रहूल और आप देखरें अपना हमारा चैनल तो आई शुरू करेंगे फेंड्स वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक जरू करना अगर आपको वीडियो अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक जरू करना और नीचे कमेंट में बताना कि आपको क्या नहीं अच्छा लगा अगर आपके मन में कोई भी problem हुआ तो वो भी comment में लिग देना मैं आपकी पूरी help करूँगा तो सबसे पहले आपको chrome browser में जाना होगा उसके बाद यहाँ पर आपको remote bg डालना होगा उसके बाद उसका website उपन हो जाएगा उसका URL देख सकते हैं कि www.remo.bg उसके बाद slate of photo उपर click करना होगा उसके बाद आपके gallery से आप कुछ भी एक photo open कर लो जिसका background आपको change करना है मतलब कि background आपको remote करना है इसके अंदर friends आपको कुछ भी application की ज़रूत नहीं पड़ेगी जो भी करेगी वो एक website करेगी और इसके अंदर आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा सिर्फ single click के अंदर आपके photo का background change हो जाएगा आप सभी को पता होगा कि Pixar बहुस सार ऐसे application है जिसके दर ऐसे हम अपने photo का background change करते हैं लेकिन उसके अंदर 100% जो background है वो change नहीं हो पाता अगर आपने background change किया तो और दूसरी लोगों को समझ जाता कि आपने background change किया क्योंकि उस अच्छे तरीके से background change नहीं होता एकनिस वेफसेट के अंदर आपका फुरा accurate background change हो जाएगा तो आप देख सकते कि यहाँ पर मेरा background change हो चुका है सिप 3 या 4 सेकेंड के अंदर ही अंदर उपर आप देख सकते कि यहाँ पर original image है और नीचे है image without background तो आप देख सकते कि यहाँ पर जो भी background change हो आएए बहुत ही अची तरह से चेंज हो आए और आपको पता भी ने चलेगा और आपको पता भी ने चलेगा कि आपने इसको कैशे change किया उसके बाद आप उसको download कर सकते है डाउनलड हने के बाद आप पुछ इस वरसे आपकी जो image हो देख सकते है आप इसके जेख सकते कि कितनी चांदा तरीके से इसको किया है बस फ्रेंट्स इस वीडियो के अंदर इतना ही अगर आपको इसके अंदर जो भी आपका कलर चेंज करना होगा बैगराउंड का तो इसको आप पिक्सेल मतलब कि पिक्सार्ट बहुसा रहा ऐसे पिक्सार्ट का यूज करना होगा फ्रेंट्स अगर वीडियो चलेगी तो इस वीडियो को लाइक जरू करना और आपको कोई भी प्राब्लम होगा तो निचे कमेंट जरू करना लास्ता देखने के लिए बहुत बहुत धन्यावा जहीन वंद्य मात्रों